आप सब को जैमसी की Bible Stories हिंदी YouTube चैनल पर आप सब का स्वागत है आज मैं आपको हनोग के बारे में बताने वाली हूँ जिसका वर्नन आपको उत्पत्ति की पूस्तक और उसकी पांच अध्याय के 21 से 24 वचन में देखने को मिल जाएगा इससे पहले प्रियो कि हम वीडियो को शुरू करें आप हमारी Bible Stories हिंदी YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना और बैल आइकन को दबाना ना भूलिएगा तो आए प्रियो हम वीडियो को शुरू करते हैं प्रियो यह उस समय की बात है जब आदम की पतन की बाद मनुश्य प्रिथी पर बढ़ने लगे तब आदम की वन्शावली में हनोक का जनम हुआ जो आदम की सात्वी पीडी का मनुश्य था हनोक की बारे में हमें Bible में विस्तार पुरुवक नहीं बताया गया है लेकिन जितना हमें उसके बारे में बताया गया है वह हमारे जीवन के लिए बहुत ही उप्योगी है प्रियो बाइबल हमें बताती है कि हनोक जब पैसट वर्ष का हुआ तब उसके एक बेटे का जनम हुआ जिसका नाम मतुशेलह था और मतुशेलह की जनम के पस्चाद हनोक तीन सो वर्ष और जीवित रहा लेकिन इन तीन सो वर्षों की विशे में ऐसा लिखा हुआ है कि वह तीन सो वर्षों तक परमेशर के साथ चलता रहा और फिर वह लोप हो गया क्योंकि परमेशर ने उसे देहे सहित जीवित उठा लिया प्रियो जब आप उत्वत्तिक की पांच अध्याय को पढ़ते हैं तो आप पाते हैं कि यहां नुहू तक आदम की वन्शावली के बारे में बताया गया है एक और बात जो इस अध्याय में ध्यान देने योग्य है वह है मनुश्य की आयू उस समय के लोग सेकड़ों वर्षों तक जीवित रहते थे उस समय अधिकतर लोगों की आयू 300 से 900 वर्ष तक रही और यही नहीं प्रियू आप यहां यह भी देखते हैं कि यह दिपी उनका जीवन लंबा था लेकिन वह मृत्यू पर ही समाप्थ हो रहा था जहां परमेश्य का पवित्र आत्मा हमें यह बताने का प्रयास कर रहे हैं कि उस समय के दुनिया एक ऐसी दुनिया थी जहां मानव जीवन लंबा और कठीन था मनुशे जाती अधन की वाडिका के पूरे आनंद को खोच चुकी थी और समय के साथ साथ दिन प्रते दिन भ्रस्ट और अनैतिक होते जा रही थी और इसी भ्रस्ट तथा पतित संसार में हनुक का जनम हुआ प्रियो यहोदा की पत्री और उसकी 14 और 15 वचन में हनुक के बारे में ऐसा लिखा हुआ है कि हनुक जो आदम से सात्वी पीडी में था इनके विशे में भविश्वानी की देखो प्रभू अपने लाखो पवित्रों के साथ आया कि सब का न्याय करे और सब भक्तिहीनों को उनके अभक्तिक के सब कामों के विशे में जो उन्होंने भक्तिहीन होकर किये हैं और उन सब कठोर बातों के विशय में जो भक्तिहिन पापियों ने उसके विरुद में कही है दोशी ठहरा है। इस वचन में सबसे महत्रपून बात यह है कि हनुक एक बविश्वप्ता था जिसने उस समय के अधर्मियों के लिए न्याय की बात की। यह है वचन हमको बताता है कि हनुक के समय में भी संसार दूस्ट बन चुका था। लेकिन उस दूस्ट संसार में भी हनुक परमेशर के साथ साथ चलता रहा। नुक के समय में जो जल प्रले आया वह है परमेशर की भयानक नियाय का परिणाम था और प्रतीक भी लेकिन इससे पहले की परमेशर नुक के समय सारी प्रिथ्व को जल प्रले से नाश करता परमेशर ने 300 साल तक उस समय की अधर्मियों को हनुक के द्वारा चितावनी प्रियो यहां हमें एक बात सिखने को मिलती है कि उस समय में भी लोग दूस्ट, पापी तथा अनैतिक थे बुराई चारो तरफ थी और इससे भी बढ़ कर जो बात हम दिखते हैं प्रियो कि उस समय के लोगों के पास परमेशर का वचन नहीं था लेकिन फिर भी हनुक ने आदम से सात्वी पीडी का था और जितना उसने अपने पुर्वजों से परमेशर के बारे में सुना होगा उसने उन बातों पर विश्वास करके अपने विश्वास को परमेशर पर बनाये रखा प्रियो आज हमारे पास परमेशर का जीवित वचन है एक से एक प्रचारक है जिन से हम परमेश्र के वचनों की शिक्षा पाते हैं लेकिन फिर भी हम विश्वास में डगमागा जाते हैं उस समय के लोगों के पास कोई लिखित प्रमाण नहीं था जो उन्हें परमेश्र के बारे में बताता लेकिन फिर भी हनोक ने जाना कि कोई है जो इस दुनिया को चला रहा है और उसने उस परमेश्र के विशय में जो भी बात जानी उस पर विश्वास करके उस पर चलता गया क्या हम अपने जीवन में परमेश्र के विश्वास में बने हुए हैं? बाइबल हमको यह बताती है कि विश्वास बीना उस परमिश्र को प्रसंद्न करना अन होना है आज हमारे पास धेरो प्रमाण है जो हमें सच्चे और जीविते परमिश्र के बारे में बताते हैं लेकिन सवाल यह है कि क्या हम उस पर विश्वास करती है प्रियो नए निया में हमें हनोक का एक और संधर्व दिखने को मिलता है जो इबरानियों की 11 अध्याए में है जहां पर विश्वास के नायकों के बारे में बताया गया है जहां पर इस व्रकार से लिखा हुआ है कि विश्वास ही से हनोक उठा लिया गया कि मृत्यु को ना देखे और उसका पता भी नहीं मिला, क्योंकि परमेशन ने उसे उठा लिया था, और उसके उठाए जाने से पहले उसकी यह गवाही दी गई थी, कि उसने परमेशन को प्रसन्ने किया था। प्रियो, हनुक के जीवन के सबसे महत्यपून बात, जो हमारा ध्यान उसकी और आक्रशित करती है, वह है उसका परमेशन के साथ साथ चलना। हमें इसे जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि यह हमारे लिए भी बहुत महत्यपून है। प्रियो, जब हनुक 65 वर्ष का था, तब उसका बड़ा बेटा मतुशेला उससे पैदा हुआ। और वचन में लिखा हुआ है, कि मतुशेला के जनम के पस्चात हनुक 300 साल परमेशर के साथ साथ चलता रहा। इसका मतलब मतुशेला के जनम से पहले हनुक का 65 साल का जीवन परमेशर से दूर ही रहा होगा। उन 65 सालों में क्या हुआ था हम नहीं जानते। लेकिन बाइबल हमें इतना बताती है कि मतुशेला का जनम हनुक के लिए एक टर्निंग पॉइंट था, जिसके बाद वह 300 साल तक परमेशर के साथ साथ चला और उसकी बाद वह उठा लिया गया और लोप हो गया। अब आप लोगों के मन में यह सवाल आ रहा होगा कि परमेशर के साथ साथ चलना इसका अर्थ क्या है। तो आईए प्रियो अब हम जानते हैं कि परमेशर के साथ साथ चलने का अर्थ क विश्वास के बिना हम परमेश्र के साथ अपना रिष्टा नहीं बना सकते हैं। उसका पाप शमा ना कर दिया जाये। और वह विश्वास से धर्मी ना हो जाये। लेकिन हनोक ने अपने विश्वास से परमेश्र को प्रसंद कर सकते हैं। आमोस नभी यहाँ पर अपने सवाल में एक बहुत ही महत्यपून बात पूछने का प्रियास करते हैं, कि यदि दो मनुश्यों के मन एक ना हूँ, उनके विचार एक ना हूँ, उनके हिर्दे एक ना हूँ, तो क्या वो एक साथ चल सकेंगे? नहीं प्रियो, ऐसा संभव नहीं है, दोनों को एक साथ चलने के लिए ना सिर्फ उनके मन, विचार और हिर्दे का एक होना जरूरी है, बल्कि उनके उद्देशों का भी एक होना बहुत जरूरी है, तब ही वो उस दिशा में एक साथ आगे बढ़ सकेंगे, जब हम अपने मन को परमेशर के मन की जैसा बनाती है, तब उसका उद्देश भी हमारा उद्देश बन जाता है, परमेशर के साथ एक मन होने का मतलब है, कि जैसे परमेशर सोचती हैं, वैसे सोचना, जैसे परमेशर बूलती हैं, वैसे बूलना, जब कोई व्यक्ति परमेशर के साथ एक मन ह जाता है तो जिस बात से परमेशर को दुख होता है उस बात से उसे भी दुख होगा और जिस बात से परमेशर को खुशी मिलती है उस बात से उसे भी खुशी होगी इसलिए प्रियो यदि आप परमेशर के साथ चलना चाहते हैं तो ना सिर्फ आपको उस पर विश्वास रख हनुक ने परमेश्र को जाना होगा, क्योंकि जब हनुक का जनम हुआ तब आदम 622 वर्ष का था और आदम की मृत्यू 930 साल में हुई, इसका मतलब यह है कि हनुक 308 साल आदम की संपर्क में रहा होगा अपने आईू की 65 साल तक हनुक ने परमेश्र को जानने का प्रियास किया, वो आदम से मिलकर पूछता होगा कि अदन की वाटिका में वह किस तरह परमेश्र के साथ चलता रहा आदम ने अपने अनुभव हनुक के साथ बाटे होंगे और हो सकता है प्रियो कि उन 65 वर्षों तक वह यह खुजने का प्रियास कर रहा होगा कि अब वह कैसे परमेश्र के साथ चले इसलिए उसने प्रात्ना के माध्यम से परमेश्र को जानने का प्रयास किया हम यह कह सकते हैं कि हनुक एक प्रात्ना करने वाला व्यक्ति था जिसने अपनी प्रात्ना के माध्यम से परमेश्र के साथ एक घनिष्ट संबन स्थापित किया और इसलिए परमेश्र ने अपने ह प्रियो, जब हम भी परमेश्वर के साथ समय बिताते हैं, तो हम भी उसे और करीब से जान पाते हैं, और जितना हम उसे जानेंगे, उतना ही अधिक गहरा संबन्द परमेश्वर और हमारा स्थापित हो पाएगा। और जब परमेश्वर के साथ हमारा घनिष्ट संबन्द स्थापित हो जाता है, तब परमेश्वर अपना रहे से हम पर प्रगट करते हैं, जैसा यर्मिया नभी की पूस्तक और उसके 33 अध्याय के तीन वचल में लिखा हुआ है, कि यह हुआ कहते हैं, मुझसे प्रातना कर औ नाकि वह हम पर भीद प्रकट कर सकें, प्रियो, हनुक कभी कभी परमेश्वर के साथ नहीं चला, लेकिन बाइबल हमें बताती है, कि वह तीन सो साल तक परमेश्वर के साथ चलता रहा, अर्थाद हनुक हर दिन, हर समय परमेश्वर के साथ साथ चलता था, और इसलिए वह अभी भी परमेश्रक के उपस्तिती में चलता है। प्रियो, कितनी मनोहर बात है कि हनुक मृत्यों का स्वाद ना चक पाया। हनुक ने मृत्यों को नहीं देखा और हमारी पीडी के लिए वह एक आदर्श बन गया। प्रियो, जब आप भी परमेश्रक के साथ चलोगे, तब आप भी उस वरगी आनंद को अपने जीवन में महसूस करोगे जो हनुक ने किया था। प्रभु येश्यों मस्य के द्वारा पिता ने हमें मृत्यों के बाद एक जीवन देने का वादा किया है। ऐसा जीवन ना जिसमें कोई पीडा होगी, ना कोई शोक होगा, क्योंकि वह हमारी आखों से सब आशु पोंच डालेगा। हमें एक ऐसे राज्य को देने का वादा किया गया है, जहां हम उसके पवित्र उपस्तिती में अनंद काल तक रहेंगे। हनोक हमें यह सिखाने का प्रियास करते हैं, कि जब तक हम परमिश्र के साथ नहीं चलेंगे, तब तक हम उसके राज्य में प्रविश नहीं कर सकते हैं। अर्थात, परमिश्र के राज्य में प्रविश करने के लिए हमें उसके साथ साथ चलना बहुत जरूरी है। प्रियो यदि आप संसार के साथ चलोगे तो आप संसार के साथ ही रह जाओगे और यदि आप परमिश्र के साथ चलोगे तो वहें आपको अपनी साथ अपनी राज्य में ले जाएगा तो अब निरने आपको करना है कि आप किसके साथ चलना चाहते हैं आशा करती हूं प्रियों हनों के जीवन पर किया गया यह अध्यन आपके लिए आशिश मैं रहा होगा अगले वीडियो में एक नए विशे के साथ आप सबसे फिर मुलकात होगी तब तक के लिए आप सब को जय मसिके